ना कोई शहर के गणेश नगर इलाके से एक करोड रुप्यों की चोरी का मामला सामने आ रहा है जहां मुंबई की एक कंपनी के करीब दो करोड रुपे कार्ज चोरी हो गए जिसकी शिकायत कोतवाली थाने में दरच कराई गई है फिलाल या चोरी किसने की इसका पता नहीं चल पाया है कोतवाली और अपराज शाकापुलिस की टीम सेयुकते रूप से चार्च में जुटी हुई है शहर के आजमशा ले आउट गनेश नगर इलाके से मुंबई की एक कंपनी के करीब दो करोड रुपे कार से चोरी हो जाने का मामला सामने आया है सुत्रो से मिली जानकारी के नुसार मुंबई निवासी जैश चवहान की नवनीत एंटरप्राइजस नामक कंपनी है उनकी इस कंपनी में कुजरात निवासी अनिल व्यास प्रकाश भाई पटेल कार चालक जौइंटी और शैलेश देसाई कारेरत है यह चारो कर्मचारी नागपुर में कंपनी के माल के बिल की रिकवरी के लिए आये थे चारो कर्मचारी आजमशा ले आउट गनेश नगर में किसी जतिन खारा की यहां किराय के कमरे में रुके थे यह नागपुर के वेपैरियों से दिन में सफेद रंग की एक्टिवा पर बिल की वसूली करते थे चारो तो फर्वरी को नागपुर आये थे उन्होंने करीब एक करोड नबे लाख रुपे की वसूली की और उक्तरक्म को कमरे के अंदर रखने की बज़ाए उन्होंने कार के अंदर ही छिपा कर रख दिया था यह तीन फर्वरी की बात है इसके बाद चारो कमरे में उपर जाकर सो गए थे चार फर्विती की सुबा जब अनिल व्यास सोकर उठा और कार के पास गया तो उसके होश उड़ गए कार के काज फूटे हुए थे और सारी रखम चोरी हो गई थी अनिल ने ये बात कमरे में जाकर बाकी करमचारियों को बताई तो उनके भी होश उड़ गए साथी उन्होंने गलती का भी एहसास होने लगा अनिल व्यास ने उपरोक्त कमपनी के मालिक जैश शवहान को घटना के बारे में जानकारी दी उसके बाद पाच फरवरी को अनिल व्यास ने इस मामले की कोतवाली थाने में शिकायद दच कराई गुप्त सुतरों से मिली जानकारी के अनुसार नवनीत एंटरप्राइजस कमपनी ने अपने करमचारी अनिल व्यास प्रकाश भाई पतेल शेलिष देशाई और कार चालक जॉइन टी को नापुर में माल के बिल की रिकवरी करने के लिए भेजा था इन चारों ने करिब दो करोड रुपे की वसूली भी की पुलिस द्वारा हवाले से जुडी इस रक्म के होने का भी संदे बताया जा रहा है जिसकी जाच अभी जारी है ये बरा धाडी अपले हैं चाहिवले ओल सकनी घर डाr में पीरस में चाहिते लाहिंrain के रातरी मुखहावाले से जाशाख डाडी के लिए आँ के लिए नोल बाकि थेलskर को दोो आहिए धारी लिय का डाया खितेने काड लिय स्दुपी ुसक्प्पी में गलता है इन्बिसेन न्यूस के लिए अकलेश भादवाच के साथ अकसा अंसारी की रिपोर्ट